गहरा सब्द को इंग्लिस में डिप कहा जाता है क्या डिप उतरना सब्द को इंग्लिस में डिसेंट कहा जाता है क्या डिसेंड गोडी सब्द को इंग्लिस में मेर कहा जाता है क्या मेर सजा सब्द को इंग्लिस में punishment कहा जाता है क्या punishment प्राणी सब्द को इंग्लिस में animals कहा जाता है क्या animals पाना सब्द को इंग्लिस में get कहा जाता है क्या get भीगना सब्द को इंग्लिस में wet कहा जाता है क्या wet हकिकत सब्द को इंग्लिस में reality कहा जाता है क्या reality छोरी सब्द का मेनिंग थेप्ट होता है क्या थेप्ट लंगड़ा को इंगलिस में लेम कहा जाता है क्या लेम पवित्र सब्द को इंगलिस में हॉले कहा जाता है क्या हॉले काटोरा को इंगलिस में बाउल कहा जाता है क्या बाउल नपूनसक को इंग्लिस में इंपोटेंट कहा जाता है क्या इंपोटेंट आसपास को इंग्लिस में नीरबाई कहा जाता है क्या नीरबाई आग्या को इंग्लिस में पर्मिशन कहा जाता है क्या पर्मिशन बहादूर को इंगलिस में ब्रेव कहा जाता है क्या ब्रेव सलाहा को इंगलिस में एडवाइज कहा जाता है क्या एडवाइज खिलना को इंगलिस में ब्लूम कहा जाता है क्या ब्लूम अमर को इंगलिस में अमोटल कहा जाता है क्या अमोटल बदमास को एंगलिस में skunk कहा जाता है क्या skunk और आप बेसे ही knowledgeable और interesting meanings की वीडियो धरूज पाने के लिए इस वीडियो को प्यारा सा लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब अवसे करे थैंक यू